जो लोग विदेश में MBBS की पढ़ाई करना चाते हैं, उन्हें इस बारे में बहुत सारे संदे होंगे, जैसे की सिक्षा की गुणवत्ता, सुरक्षा, सबसे अच्छा Medical College विदेश में पढ़ाई के बाद के अवसरा दी. सारे सवालों का स्पष्ट और प्रमानित विकल्प है केवल दवाव Medical College. दवाव Medical College फिलिपाईन्स के दवाव शहर में स्थित है. दवाव Medical College को दवाव Medical School Foundation भी कहा जाता है. Quality Medical Education प्रदान करने में पाँच दशकों की अपार विशेश अग्यता के साथ इस कॉलेज ने हजारों भारतिय च्छात्रों को डॉक्टर बनाकर उनके सपनों को साकार किया है. दवाव शहर दुनिया के शीर्ष दस सबसे सुरक्षित शहरों में से एक है. यहां की सरकार ने म कभी-कभी पूरे महिने में एक भी मामला दर्ज नहीं होता. शहर लगातार पुलिस की निगरानी में रहता है. इसलिए MBBS की पढ़ाई करने जा रहे लड़कों या लड़कियों के अभिभावकों को दवाव शहर में उनकी सुरक्षा की चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं यहां की जलवायू भी हमारे देश की जलवायू परिस्थितियों जैसे ही है. पूरे साल तापमान 30 से 40 डिग्री सेल्सियस रहता है. अतह जलवायू के कारण छात्रों को किसी असुविधा का सामना नहीं करना पड़ता है. जो छात्र यूक्रेन, रूस, चीन जेसे ठंडे देशों में पढ़ाई करने का विकल्प लेते हैं, उन्हें वहां की जलवायू के कारण भारी असुविधा का सामना करना पड़ता है. जैसे की खान-पान, पहनाव और ट्रैंस्पोटेशन आदिका. लेकिन दवाव घर से दूर घर जैसा है. इसके अलावा, फिलिपाइन स एक अंग्रेजी बोलने वाला देश है. लगभग सभी लोग अंग्रेजी बोल सकते हैं. तो हमारे चात्र जो दवाव मेडिकल कॉलेज में MBBS की पढ़ाई करने जा रहे हैं, उन्हें भाशा को लेकर भी कोई समस्या नहीं होगी. इन सभी कारणों से हमारे कई भारतिय चात दवाव मेडिकल कॉलेज को चुन रहे हैं. जलवायू, सुरक्षा, भाशा, सब कुछ ठीक है. लेकिन भोजन के मामले में फिलिपाइन्स के लोग पश्च्यमी संस्कृती का पालन करते हैं. इस वज़े से हमारे चात्रों को फिलिपाइन्स में भोजन के बारे में इसका अवलोकन किया और उन्होंने दवाव मेडिकल कॉलेज के पास लड़कों और लड़कियों के लिए अलग-अलग एसी होस्टेल की स्थापना की और स्वादिष्ट भारतिया घरेलू भोजन उपलब्द करा रहे हैं. MSF is one of the topmost medical college from all over the world. The place is just quite as India. The temperature is also like India. The food is also good here. Compared to the other dorms, the food is very good here. And college is like very perfect. Like we have so many good professors. They make us understand everything properly. And the examination system or laboratory or whatever it may be, everything is very clear. And the learning process is like medicine is not easy thing. Like it's not easy. But they will pour the fuel into your mind to exaggerate your knowledge and all. This is a primary guard and warden. 24 hours time to worship. Every day, they are in the house. If people come to sleep through a dark night, every day they willkennt you. चात्रों के मातापिता को सूचित करेंगे। इस प्रकार हमारे भारतिय चात्रों की देखभाल के लिए SG Consultancy लगातार काम कर रही है। दवाओ Medical College में अत्याधुनिक चिकित सा सिक्षा प्रनाली है। यह नाकेवल Philippines में बलकी विश्व में भी सबसे आधोनिक एवंग सर्वश्रेष्ट मेडिकल कॉलेजों में से एक है। आम तोर पर MCI की मान्यता चाहने वाले प्रत्य एक विदेशी मेडिकल कॉलेज को Medical Council of India में आवेदन करना पड़ता है। लेकिन MCI सिर्फ उनी कॉलेजों को मान्यता देता है, जिनोंने सभी सुविदाओं में सुधार किया है और MCI की जाच में अच्छे परिणाम प्राप्त किये हैं। उस सूची में दवाव मेडिकल कॉलेज का होना सौभाग्य की बात है। इसके अलावा दवाव मेडिकल कॉलेज को WHO द्वारा भी मान्यता प्राप्त है। जहां तक दवाव मेडिकल कॉलेज में सिक्षा की बात है, कक्षाओं में सिक्षा का माध्यम सिर्फ अंग्रेजी होगा। आम तोर पर हर कॉलेज में लेक्चरर पढ़ाते हैं लेकिन दवाव मेडिकल कॉलेज में विशेशग्य डॉक्टर छात्रों को पढ़ाते हैं इस वज़े से छात्र लेक्चर्स को सपष्ट रूप से समझते हैं और डॉक्टर्स ऐसी कई चुनाउतियों के बारे में बताते है जो उन्हें किसी विशेश मामले में मिली और ये भी बताते हैं कि उन्होंने इन मामलों का सफलता पुर्वक इलाज कैसे किया इस वज़े से छात्रों को आसानी से ये समझ में आ जाता है कि यदि भविश्य में इस तरह के मामले उनके सामने आते हैं तो मामले को कैसे हल किया इंफ्रस्ट्रक्चर के मामले में भी दवाव मेडिकल कॉलेज बहुत आगे है। एक शव उपलब्ध होता है। का तरीका सिखाएंगे ताकि छात्र व्यवाहारिक रूप से सब कुछ समझ सके। हम कह सकते हैं कि ये सिमुलेशन लाब सुविधा दवाव मेडिकल कॉलेज की सर्वश्रेश्ट विशेस्ताओं में से एक है। हमें ये हम पढ़नी के लिए काफी सारी फैसिल्टीज मिलते हैं। हमारे बास हर एक सब्जे का लाब है। हमें बहुत सारे टीचर्स अर लाग के लाग के समझाते हैं। और जाहन तक बास हमारे हुश्ट करणाओ हमारे अर्षट कर दो होती है हम सब को मौका मिलता है है कि हर एक एक अल्पिटल जाए हम प्राइवेट जाते हैं। हम डोनों तरह कि लोगों से मिल जोगे बास करते हैं। वो भी नाख लाग्ट टो कожे लाज़ी तो से के निवने श пошल्कात भाल टेसे टेजियों बुटारी अछा कर्या का यहें मेरेफशने की जा दिसमें हो… ख्वंदेर मेरिस somethinा मेरेफ लगिज़ूने हो जाता है दवाव मेडिकल कॉलेज में टीम लर्निंग सेंटर भी है इसमें छात्र छोटे समूहों में विशेयों पर चर्चा करते हैं परिक्षा की तैयारी करते हैं यहां तक कि छात्र जर्नल्स भी तैयार कर सकते हैं जिनें कॉलेज प्रसाशन के अनुमोधन के बाद प्रकाशित किया जा सकता है प्रति एक दो समूहों पर एक वरिष्ट संकाय को परियवेक्षिक के रूप में न्यूक्त किया जाएगा दवाओ मेडिकल कॉलेज में छात्रों को सापताहिक, मासिक, त्रेमासिक, अर्धवार्शिक आदी रूप में कई परिक्षाय देना होती है वो भी MCQ पैटर्ण में इससे छात्रों को हमारे देश में राश्ट्रिय परिक्षा देने और PGC प्राप्त करने में भी आसानी हो जाती है जबकि यूक्रेन रूसाधी देशों में अध्यायन करने वाले छात्र मौजूदा MCI स्क्रीनिंग टेस्ट पास करने के लिए संगर्श कर रहे हैं दवाव मेडिकल कॉलेज के छात्र पहले प्रयास में ही MCI स्क्रीनिंग टेस्ट पास करते हैं और साथ ही All India Top 10 में स्थान हासिल करते हैं भारत में अध्यायन करने वाले और हमारे देश में सरकारी डॉक्टरों के रूप में काम करने वालों के लिए भी दवाव मेडिकल कॉलेज के छात्र सरकारी अस्पतालों में भी शीर्ष स्थान पर है दवाओ Medical College में अध्यायन कर रहे हैं चात्रों के लिए Clinical Exposure उनके तीसरे वर्ष के MBBS पाठ्यक्रम से शुरू होगा इसका मतलब है कि वे अपने अध्यायन के तीसरे वर्ष से अस्पतालों में काम करना शुरू कर देते हैं और अपने चौथे वर्ष में उन्हें हर समय अस्पताल में काम करते हुए कोर्स पूरा करना होता है दवाओ Medical College, 4000 बेडवाले, दवाओ Doctors Hospital, दक्षिनी फिलिपाइन्स चिकित्सा केंद्र, ब्रोकेन शायर हॉस्पिटल आदी से सम्मंद है जहां चात्र विविन्न प्रकार के रोगियों को संभालना और उनका उपचार करना सीखते हैं ये भी एक तत्य है कि 4000 बेडवाले Medical College की सुविदा हमारे देश में बहुत ही सीमित है दवाओ Medical College के चात्रों को आखिर के 18 महिने एक सरकारी अस्पताल में और एक नीजी अस्पताल में काम कराया जाता है ताकि पूरे साल वे सारी विभागों के संपर्क में रह सके और विभिन्न प्रकार के रोगियों और डॉक्टर विभिन्न विभागों और अस्पताल में डॉक्टर पेशेंट के बीच के संबंद को भी जान सके और प्रतेक छात्र को पूरी प्रक्रिया सीखने के बाद डॉक्टर की देखरेक में कम से कम 10 से 20 डेलिवरी करनी होती है टॉक्टर के साथनाध भी जाना सब्सेटाशख भी हमारी पूरी पूरी कोशिछ कर रहे हो में में अपना रगलर केसा है जिसके वारा में डिस्कर्त करते हैं एं टीचार के संब्सक्राइबगा इसंु सुछ करते है कभी-कभी छात्रों को अस्पतालों में 36 घंटे की सीधी शिफ्ट से गुजरना पड़ता है हाँ, हाला कि ये कठिन लगता है इसे छात्रों को भविश्य में और करोना महामारी जैसे महामारी स्थितियों में मदद मिलेगी जहां उन्हें 36 घंटे या उससे अधिक समय तक अस्पतालों में काम करना पड़ता है कई छात्रों का कहना है कि 36 घंटे की इस तयारी से उन्हें इस तरह की परिस्थितियों में तनाव महसूस नहीं होता जिन छात्रों ने चीन, यूक्रेन, रूस, जॉर्जिय आधी देशों में अध्यायन किया है भारत लोट कर आने पर उन्हें एक साल के लिए इंटर्नशिप करना पड़ता है जिन छात्रों ने इन जैसे देशों में अध्यायन किया है वे बहुत सी चीजों को नहीं समझ पाते हैं क्यूंकि वे ठंडे देश है भारत में रोग के पैटर्ण और इन ठंडे देशों में रोग के पैटर्ण पूरी तरह से अलग है लेकिन दवाव मेडिकल कॉलेज फिलिपेंस में अध्यायन करने वाले छात्रों के साथ ऐसा नहीं है क्यूंकि हमारे देश और फिलिपेंस में जलवायू परिस्थितियां और रोगों के प्रकार भी समान है चूकी वे पहले से ही इन बिमारियों का इलाज कर चुके होते हैं अथह भारत लोटने के बाद उन्हें किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है और इन देशों में पढ़ने वाले छात्रों की डॉक्टरों और मरीजों से बाचित कम होती है क्यूंकि वे वहां के लोगों की भाषा नहीं समझते हैं लेकिन दवाव मेडिकल कॉलेज फिलिपीन्स में पढ़ने वाले छात्रों को यह समस्या नहीं होती है फिलिपीन्स में लगभग सभी लोग अंग्रेजी बोल सकते हैं यही नहीं हमारे केंद्र सरकार ने भी घोशना की है कि फिलिपीन से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद लोटे छात्रों को एक साल की इंटरंशिप करने की आवश्यक्ता नहीं है इस वज़े से छात्र अपना बहुमूल्य एक वर्ष का समय इंटरंशिप में बरबाद किये बिना पीजी प्रवेश परिक्षा में शामिल हो सकते हैं दवाउ मेडिकल कॉलेज उन छात्रों के लिए सबसे अच्छा विकल्प है जो अमेरिका, जर्मनी, अस्ट्रेलिया, यूके आधी देशों में पीजी करना चाहते हैं क्यूंकि दवाउ मेडिकल कॉलेज में पाठ्यक्रम संग्युक्त राज्य अमेरिका की सिक्षा प्रनाली से संबंदित है और दवाउ मेडिकल कॉलेज में अध्याइन करने वाले च्छात्र भी USMLE परिक्षा को आसानी से पूरा कर लेते हैं इनोे को च्छतितों स्थियू अंड़ ये घ्रषा एक पौंट प्रूझी। प्रश्चिमी संस्कृति से प्रभावित है इस वजे से हमारे भारतिये छात्रों को फिलिपाइन्स में भोजन की समस्याओं का सामना करना पड़ता है उनकी इस समस्या को देखते हुए SG कंसल्टेंसी ने दवाव मेडिकल कॉलेज के पासी लड़कों और लड़कियों के लिए अलग-अलग होस्टेल की स्थापना की और स्वादिष्ट भारतिये घरेलू भोजन उपलब्द करा रहे हैं SG कंसल्टेंसी ने इन छात्रा वासों में भोजन तयार करने के लिए भारतिये शेफ नियुक्त किये हैं अगर किसी भी छात्र को किसी भी चीज को लेकर समस्या आ रही है तो SG कंसल्टेंसी उस समस्या को जल्द से जल्द हल करने के लिए कारवाई करेगी इस तरह SG Consultancy केवल छात्रों को ही नहीं बलकि अभीभावकों को भी तनाव मुक्त करती है मतलब जो टॉपिक आपको पढ़ाया जाएगा उसके पेस्ट पर ही आपको एक केस दिया जाएगा जिसका आपको इंटर्प्रेशन करना होता है उससे क्या होता है कि आपको क्लिनिकल ग्यान पढ़ जाता है माता पिता भारत में तनाव मुक्त रह सकते हैं क्यूंकि SG कांसल्टेंसी उनके बच्चों को दवाव में घर के माहल से दूर एक घर प्रदान कर रही है और उतक्रिष्ट भोजन और सुरक्षा प्रदान कर रही है SG कांसल्टेंसी दवाव मेडिकल कॉलेज का फॉर्म भरने से लेकर सनातक की पढ़ाई पूरी कर वापस भारत लोटने तक छात्रों का पूरा ध्यान रखती है चात्रों और उनके मातापिता के लिए 2400 घंटे उपलब्द रहने और उनकी हर जिम्मदारी लेना SG कांसल्टेंसी की विशेष्टा है नमस्ते, पेरेंट्स, गार्डियन्स और स्टुडेंट्स को अब्रॉड में एक अच्छा मेडिकल कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए काफी कन्फिजन होती है और काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है अब एक अच्छा कॉलेज अगर सेलेक्ट करना है तो उनको तीन पैरामेटर्स के बेसिस पे सेलेक्ट किया जा सकता है पहला है safety, दूसरा infrastructure और तीसरा वहाँ पे खानपान और वहाँ की जलवाई हो Philippines एक ऐसी country है और वहाँ पे दवाव Medical School Foundation यानि दवाव Medical College एक ऐसा college है जो इन तीनों parameters पे फिट बैठता है safety के अगर मैं बात करूँ तो obviously अगर आप बाहर बिजा रहे हैं अपने बच्चों को तो आप चाहेंगे कि उनकी safety जो है आपकी प्रात्मिकता हो उसके अलावा वहाँ पे हमारे खुद के hostels हैं separate boys and girls hostel तो आपके बच्चों की responsibility भी हमारी responsibility बन जाती है और जो infrastructure की मैंने बात की ये college international standards के libraries, labs और classes के साथ है NMC ने अभी 2022 से next national exit test की घोशना की है जो की इंडिया से पढ़ने वाले students और abroad से पढ़ने वाले students के बीच का अंतर हटा देता है तो आप चाहे डेली से पढ़े या यूपे से पढ़े या south में चन्नाई से पढ़े करनाटका, हैदराबाद या किसी भी राज्जी से पढ़े या abroad में किसी भी country से पढ़े सब को next के द्वारा ही या तो डॉक्टर की practice करनी है या फिर PG course करना है तो ये अंतर तो हट गया उसके अलावा जो है फिलिपीन्स में दवाव medical college में US curriculum follow किया जाता है जिसमें की ज़्यादा practical based knowledge दी जाती है और clinical exposure भी काफी अच्छा होता है यहाँ पे डॉक्टर्स की नीगरानी में बच्चे, students, minor operations करते हैं, delivery's करते हैं तो practical knowledge काफी gain कर लेते हैं खाने पीने के लिए हम लोग ने अपने खुद के मैस रखे हैं जो हम भारतिये खाना बच्चों को देते हैं और जलवायू के हिसाब से भी फिलिपीन का क्लाइमेट, इंडियन क्लाइमेट के अनुसार है तो उनको ना ही जादा थंडी सहन करनी पड़ती है, ना ही जादा गर्मी अगर बच्चे वहाँ पर जाकर कि खुद से पकाने में अपना टाइम वेस्ट करें, कपड़े दोने में अपना टाइम वेस्ट करें, तो उनके पढ़ाय के अवर्स कम हो जाते हैं जो हम नहीं चाहते हमने उनका ख्याल रखते हुए, उनको टाइम से खाना पहुंचाते हैं, वहाँ पर हम नहीं चाहते कि वह किसी भी दूसरे अक्टिविटीज में अपना टाइम वेस्ट करें SG Consultancy अगर चाहे तो अनेकों कॉलेज में दूसरे कंट्रीज में भी अड्मिशन्स करा सकता है, लेकिन ये हमारी प्रात्मिक्ता नहीं है हमारी प्रात्मिक्ता है कि बच्छे सही जगा जाएं, सही कॉलेज जाएं, वहाँ से पढ़ली करके सफल डॉक्टर बने इसी वज़े से हमने एक ही कंट्री और एक ही कॉलेज को सलेट किया है, जहां पे हम बच्छों का एड्मिशन्स कराते हैं और वो है दवाव मेडिकल स्कूल फांडेशन और ये एक बेस्ट कॉलेज है, जिसकी वैसे हमने इसी को प्रात्मिक्ता दी है SG Consultancy का एम है 100% Parents and Students Satisfaction हम चाहते हैं कि बच्छे खुश रहें, पेरेंस खुश रहें और आविसली वो सही जगा से पढ़ करके सफलता हासल करेंगे तो ये हमारा प्रयास रहा है और निरंतर ये प्रयास भी रहेगा कि स्टुडेंट्स यहां से पढ़ ली करके एक सफल डॉक्टर बने और मानवत्ता की सेवा करें नमस्कार अपने लाब को प्रात्मिक्ता दिये बिना SG Consultancy लगातार आपके बच्चों की देखभाल कर रही है और उनके सुनेरे भविष्य का मार्ग प्रशस्त करती है पिछले सात वर्षों से SG Consultancy ने एक हजार से अधिक शात्रों को फिलिपाइन्स भेज कर उनके डॉक्टर बनने के सपने को साकार करने में मदद की है यही नहीं हारत वर्ष में दवाव मेडिकल कॉलेज के लिए SG Consultancy अधिक्रित Consultancy है इससे आप समझ सकते हैं कि हमारी परामर्ष सेवाएं कितनी अनोखी है SG Consultancy ने अपनी सेवाई विस्तृत करते हुए अब अपने हाइदराबाद कॉर्परेट ओफिस के अलावा अपना अधिक्रित हेड ओफिस उत्तराखंड के दहरादुन में स्थापित किया है जो छात्र छात्राएं डॉक्टर बनके अपने वेक्तिगत और प्रोफेशनल केरियर को प्रगती देना चाते हैं वे छात्र छात्राएं संपर्क करे SG Consultancy Services T11, 3rd Floor, NCR Plaza, New Kant Road, Deradun, Uttarakhand, 248001 Phone Numbers 90680-14014 90687-23450-86501-49228